Hello friends, loan application basically आपको बहुत छोटे अमाउंट एज ए लोन देते हैं। आपको 2000, 5000, 10000 रुपये तक की ज़रूरत है, आप अपने घर से कहीं दूर हैं जहां पर आप किसी से मदद नहीं ले सकते, इंस्टेंटली आपको पैसा चाहिए, तीन से पाँच दिन दस दिन के लिए आप loan APP से लोन ले सकते हैं और उसको आप टाइमली चुका सकते हैं, जिसमें आपको एक हैवी इंटरेस्ट देना होता है। फ्रेंड्स, जिस वक्त ज़रूरत होती है उस वक्त इंटरेस्ट और उसके अमाउंट को और लोन एप्लीकेशंस की टर्म एंड कंडीशंस को नहीं देखते लोग और उसके बाद लोन ले लेते हैं। अगर आपने टाइम पर कोई भी लोन चुका दिया है तो बहुत अच्छा है, आपको वो तमाम हरासमेंट्स जो लोन एप्लीकेशन कंपनीज करती हैं वो नहीं फेस करने पड़ेंगे। लेकिन अगर किसी व्यक्ति ने मान लो तीन हज़ार रुपये का लोन लिया है और वो तीन दिन के लिए लिया है और तीन दिन पूरे होने के बाद उस लोन को नहीं चुका पाता है, तो फिर लोन कंपनीज का जो हरासमेंट उस व्यक्ति को फेस करना पड़ता है वो बहुत ज़्यादा इनटॉलरेबल होता है, बहुत ज़्यादा इंसल्टिंग होता है और पूरी ज़िंदगी की बनी बनाई इज्जत कुछ घंटों के अंदर चली जाती है। ऐसा क्या है जो लोन कंपनीज आपके साथ करती हैं, मैं आपको बताऊं। मैंने बहुत सारे वीडियोस के अंदर भी इसको बहुत एलाबरेट करके बताया है कि ये आपका डेटा को हैक कर लेते हैं, आपके रिश्तेदारों को कॉल करते हैं, आपके पड़ोसियों को कॉल करते हैं और ये बेसिकली आपके मोबाइल में जिन जिन लोगों को आपने ऐड किया हुआ है या जिनको आपने कॉल की है, आपके उन्हीं लोगों को ये भी कॉल करते हैं। आमतौर पर हमारे यहाँ प्रैक्टिस है कि हम अपने जो बहुत क्लोज रिलेटिव्स होते हैं, जैसे मौसा जी हैं, फूफा जी हैं, मामा हैं, हम उनको डायरेक्ट उनके नाम से ना हो, जैसे मामा जी हैं तो मामा जी के नाम से हमने कॉन्टैक्ट डिटेल में उसका आ, नाम ऐड कर दिया है। अब ये फ़ोन ऐप कंपनीज इतनी ज़्यादा स्मार्ट हैं कि ये उन्हीं नंबर्स को पिक करती हैं जिनको आपने अपने रिलेटिव के नाम से फीड किया है, क्योंकि ये जानते हैं कि अगर डायरेक्टली इन लोगों को कॉल करके हरास किया जाएगा तो इनडायरेक्टली आपके ऊपर प्रेशर पड़ेगा और आप इनको लोन चुकाएंगे और कहीं से भी लाकर इनको पैसा देंगे। लोन से जुड़े हुए जितने भी हरासमेंट होते हैं, आपको लोन रिकवरी एजेंट से कैसे निपटना है, आपके साथ क्या कानूनी कार्रवाई की जा सकती है, लोन रिकवरी एजेंट आपको हरास करने के क्या-क्या तरीके वो लोग अपनाते हैं, आप इनसे जुड़े हुए जितने भी वीडियोस हैं आप उनको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक कर कर भी देख सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक क्वेश्चन ये उठता है कि क्या ये लोन एप्लीकेशंस आपके रिलेटिव्स को कॉल कर सकती हैं? जिस वक्त आप लोन लेते हैं, लोन लेने वक्त आपका सारा एग्रीमेंट ऑनलाइन होता है, यहाँ पे पेपर वर्क नहीं होता। लोन लेते वक्त आप उन टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करते हैं और उनको क्लिक करके यस करते करते अब आगे बढ़ते हैं और फाइनली आपके अकाउंट में पैसा आ जाता है। ना तो हम में से कोई उसको रीड करना चाहता है, ना उसको रीड करने की आमतौर पर हम लोग इतनी समझ रखते हैं कि उसको हम समझ सकें। लोन एप्लीकेशन जब आपको लोन देती है तो उसमें किसी भी क्लॉज के अंदर ये एग्रीमेंट नहीं होता कि एक लेंडर और बोरोवर के बीच में अगर पैसों के लेन देन को कोई डिस्प्यूट है, यानी कि एप्लीकेशन और लोन लेने वाले के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट हुआ है लोन लेने और देने के वजह से, तो उसके रिश्तेदार को भी कॉल की जा सकती है। ऐसा कोई क्लॉज एग्रीमेंट में नहीं होता है। उसके बावजूद ये लोग आपके रिश्तेदारों को कॉल करते हैं, क्योंकि लोन एप्लीकेशंस को पता है कि अगर कोर्ट कचहरी के अंदर कोई भी केस जाता है तो एक छोटे से अमाउंट को रिकवर करने के लिए भी सालों लगते हैं और इंडिया का जो प्रोसीजरल लॉ है वो बहुत ज़्यादा स्लो है। अब दूसरी तरफ अगर किसी के रिश्तेदार को धमका के, परेशान करके और उसको पुलिस और कोर्ट की धमकी दे के अगर कुछ घंटों के अंदर तीन पाँच हज़ार या दस हज़ार का लोन रिकवर किया जा सकता है तो वो कोर्ट जाने से बेहतर है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बताना ज़रूरी है कि ये जो भी लोन एप्लीकेशंस आपके रिलेटिव्स को, दोस्त को, पड़ोसी को या जो कोई भी आपकी फ़ोन बुक के अंदर है, अगर उसे धमका रहा है तो ये हंड्रेड परसेंट इलीगल है। ऐसा कोई राइट मोबाइल एप्लीकेशंस का नहीं है। अगर आप भी लोन ऐप से आ, उधार लेने के बाद इसी हरासमेंट को फेस कर रहे हैं तो फ्रेंड्स आप उनकी साइबर कंप्लेंट भी कर सकते हैं और उनकी पुलिस थाने के अंदर भी कंप्लेंट कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपने ह्यूमिलिएशन फेस की है, आपने डिफामेशन फेस की है, तो आप उनके ऊपर मानहानि का भी दावा कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके किसी रिश्तेदार को इन्होंने गाली दी है, बदतमीज़ी की है, उनके साथ असभ्य लैंग्वेज का यूज़ किया है, तो वो रिश्तेदार भी अपनी पर्सनल कैपेसिटी पर इन लोगों के ख़िलाफ़ साइबर कंप्लेंट भी कर सकते हैं, पुलिस कंप्लेंट भी कर सकते हैं और मानहानि का नोटिस देकर उनके ख़िलाफ़ कोर्ट के अंदर केस भी फाइल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरी वीडियो जो मैंने आज आपके सामने पेश की है, अगर इससे रिलेटेड कोई भी आपके जहन में क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका टाइमली आपको रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। Thank you.